हाय एवरीवन, आपका क्वेश्चन है मनुष्य के आहार नाल का एक स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए, या फिर इसी क्वेश्चन को इस तरह पूछा जा सकता था, मनुष्यों में पाचन की प्रक्रिया को, प्रोसेस को आप समझाइए यानी कि विवरण दीजिए। ठीक है, देखिए मनुष्य में पाचन क्रिया, ओके, यानी कि मनुष्य में पाचन क्रिया की बात कर ली तो मनुष्य की पाचन क्रिया निम्नलिखित चरणों में यानी कि निम्नलिखित स्टेप में जो है पूर्ण होती है, विभिन्न अंगों में पूर्ण होती है। ठीक है, पहला है मुख गुहा में पाचन। तो मनुष्य के मुख में यानी कि मनुष्य के मुख में, मुख के द्वारा भोजन ग्रहण होता है। मुख में, मुख में स्थित दांत भोजन के कणों को यानी कि उनके पार्टिकल को चबाते हैं, जिससे भोज्य पदार्थ छोटे छोटे कणों में यानी पार्टिकल में जो है ये विभक्त हो जाता है, टूट जाता है। ठीक है, लाल ग्रंथियों से निकली लाल लार भोजन में अच्छी तरह से मिल जाती है। लार में उपस्थित एंजाइम भोज्य पदार्थ में उपस्थित मंड यानी कि स्टार्च को शर्करा यानी कि ग्लूकोज में बदल देता है। लार भोजन को लसदार, चिकना और लुगदीदार बना देती है, जिससे भोजन ग्रसिका में से होकर आसानी से आमाशय में पहुँच जाता है। ठीक है, दूसरे स्टेप की बात कर ले तो आमाशय में पाचन। आमाशय में पाचन की बात करते हैं, आइए आमाशय में पाचन की बात करते हैं। देखिए, जब भोजन आमाशय में पहुँचता है तो वहाँ तो वहाँ भोजन का मंथन होता है, जिससे भोजन और छोटे-छोटे कण में यानी पार्टिकल में टूट जाता है। भोजन भोजन में नमक का अम्ल मिलता है जो माध्यम को अम्लीय बनाता है तथा भोजन को सड़ने से रोकता है। आमाशयी पाचक रस में उपस्थित एंजाइम प्रोटीन को छोटे छोटे अणुओं में यानी कि छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में तोड़ देते हैं। ठीक है, चलिए तीसरे स्टेप की बात कर लेते हैं। ओके, चलिए ग्रहणी में पाचन। तो आमाशय में पाचन के बाद जब भोजन ग्रहणी में पहुंचता है तो यकृत में आया पित्तरस भोजन से अभिक्रिया करके यानी कि रिएक्शन करके वसा का पायसीकरण कर देता है तथा माध्यम को क्षारीय बनाता है, जिससे अग्नाशय से आए पाचक रस में उपस्थित एंजाइम क्रियाशील हो जाते हैं यानी कि रिएक्टिव हो जाते हैं और भोजन में उपस्थित प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का पाचन कर देते हैं। अब बात कर लेते हैं क्षुद्रांत में पाचन। क्षुद्रांत मतलब कि छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक, तो ग्रहणी में पाचन के बाद जब भोजन क्षुद्रांत में यानी कि छोटी आंत में पहुंचता है तो वहां आंत्र रस में उपस्थित एंजाइम पचे हुए अपचित प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट तथा वसा का पाचन कर देते हैं। आस्त्र की बिलाई द्वारा पचे हुए भोजन का अवशोषण कर लिया जाता है तथा अवशोषित भोजन रक्त में पहुंचा दिया जाता है। ठीक है, ओके, अब यहाँ पे चाहो तो फिगर बना लेना, ठीक है, फिगर बना लेना ज़्यादा बेहतर रहेगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं बड़ी आंत, जिससे बृहदांत्र कहते हैं। बड़ी आंत यानी कि आप कह सकते हो बृहदांत्र, ठीक है, तो या फिर इसे मलाशय कह सकते हो। मलाशय में पाचन, तो देखिए क्षुद्रांत्र यानी कि छोटी आंत में भोजन के पाचन एवं अवशोषण के बाद जब भोजन बड़ी आंत में पहुंचता है तो वहाँ वहाँ पर अतिरिक्त जल का अवशोषण कर लिया जाता है। बड़ी आंत में भोजन का पाचन नहीं होता है। भोजन का अपशिष्ट यानी कि अतिरिक्त भाग यहाँ पर एकत्रित होता रहता है, ठीक है, तथा समय समय पर मल द्वारा शरीर से बाहर निकाल लिया जाता है, ठीक है। इस तरह आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक। पांच स्टेप में ये आपका आंसर हो गया। So thank you.